वैसे तो किसी लड़की के बहुत सारे दिवाने होते हैं पर एक लड़की की भी पसंद होती है उसके दिल में तो कोई एक ही बसता है कई बार ऐसा होता है कि उस लड़के की नजर लड़की पर नहीं होती जिससे लड़की पसंद करती है जो लड़की उस लड़के को दिलो जान से चाहती है कई बार लड़किया सामने से प्रोपोस भी करती है पर कई लड़किया ये जानती है कि सामने से प्रोपोस करने से उनके रिलेशन में लड़की के वैल्यू नहीं रहती इसे लड़किया चाहती है कि क्यों ना लड़के को impress किया जाए और लड़का सामने से propose करे तो हर लड़की को ये कितना पसंद आएगा अगर आप भी ऐसा चाहती हो तो आज आप ये जान जाएंगे कि किसे लड़के को अपना दिवाना कैसे बनाए खुबसुरोती लड़के के कलेजे पर वार करती है लगबख सारी लड़कियों को ये लगता है कि लड़के सिर्फ ब्यूटिफुल यानि दिखने में बहुत अच्छे लड़की को पसंद करते हैं ये बात सज भी है और नहीं भी इसमें ऐसा होता है कि लड़के को आपकी ब्यूटि एट्राक्ट तो करती है पर कभी ऐसा नहीं होता आपकी ब्यूटि की वज़जा से वो जिन्दगे पर आपसे प्यार करें वो आपके beauty के करण आपसे attract होता है और आपसे relation में आ जाता है पर वो आपका दिवाना आपके गुनों के कारण बनेगा आप में ऐसे loveable quality होनी चाहिए खुद से प्यार करो कोई भी लड़की कितनी भी खुपतुरत के उना हो उहें ऐसा ज़रूर लगता है कि उनमें कुछ कमी है उस तो वो नहीं है जो एक beautiful लड़की में होनी चाहिए एक लड़की के लिए अपने खुद के बारे में ऐसा सोचना बहुत बड़ी कमजोरी है क्योंकि आप इस तरह से सोचते हो तो कभी आप खुद को उस लायक नहीं बना पाओगे जिस तरह कि तुम भरना चाहती हो क्योंकि कोई ना कोई लड़की आप से खुपसरत तो होगी और आप अपने आप में इसलिए कमिया निकालती हो क्योंकि आपने अपने आप से ज़ादा खुपसर लड़की को देखा है खैर आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि आपने कोई कमी नहीं है क्योंकि आपने भी बहुत कुछ ऐसा होगा जो बाती दूसरी लड़कियों में ना हो पर प्राबलम ये है कि हमें सिर्फ खुद की बुराईया ही दिखती है हमारी खासियत नहीं जब आप सिर्फ खासियतों के बारे में सोचना शुरू करोगे तो एक दिन आपको खुद से प्यार हो जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस भी इतना बड़ेगा कि आप पहले से जञदा अयट्राक्टिव लगोगे हमेशा खुश रहो हमेशा खुश रहना चाहिए कुईकि हस्ति खेलती चूलबुली लड़की लड़कों को उनकी और अयट्रैक्ट करती है बेशक आप जब हस्ति है तो आप पहले से ज़्यादा खुपसरत लगती हो भले ही आपको पता हो या ना हो आपकी happiness और आपकी smile लोगों को आपकी और attract करने का सबसे बड़ा रोल लिवाती है इसलिए हमेशा हसते रहे और हो सके तो खुश रहे क्योंकि अगर आप हमेशा दुखी रहने वाले इंसान हो तो लोग आपको पसंद नहीं करेंगे क्योंकि लोगों को किसी के दुख में कोई interest नहीं होता पर अगर आप कुछ रहने वाले हो तो वो आपसे दोस्ती करना चाहेंगे क्योंकि वो भी आपकी तरह कुछ रहना जाते हैं लड़की बनो हमेशा एक लड़की बन कर रहे है अपने आपको बहुत जादा खुबसरों बनाने के लिए या फैशन के लिए एक लड़की के असलियत को ही न मिटा जया जब कुछ लड़किया फैशन के हमारे अपने आपको ऐसे हालात में डाल देती है कि देखने में उनका कुछ नेशनल नहीं लगता तो कोई भी लड़का ऐसी लड़की को पसंद नहीं करता है क्योंकि ऐसी लड़किया देखने में बना वाटी लड़की है हमेशा याद रखो कि लड़के अपने opposite gender को attract होते हैं कोई भी लड़का किसी लड़के इसको देखर attract नहीं होता इसलिए जरूरी है कि लड़कियों कि कुछ basic अदाय आपने होनी चाहिए जैसे शर्माना और मुस्कुराना ज्यादा overconfirmative बात करना एक लड़की को मरदाना लड़की की image देता है तो हमेशा ध्यान रखे कि आप attractive लड़की जरूर दिखे पर over लड़की कभी न दिखे mood अच्छा रखो क्योंकि लड़का या कोई भी इंसान जिसको आप interest करना चाहते हो वो इंसान जब कुछ बोलता है तो उनकी बातों को ध्यान से सुनो क्योंकि ऐसा करने से सामने वाले इंसान को लगेगा कि आप उनके बातों को value दे रहे हो आपको उनके साथ बात करके अच्छा लग रहा है और आप उस इंसान की respect कर रहे हो मैं हमेशा आपको कहता हो कि एक लड़के को लड़की खुब सुरती के तारिफ करने चाहिए और एक लड़की को एक लड़की के हमेशा respect करने चाहिए यह दोनों ही अपने आप में बहुत ज़्यादा effective होता है